विधान सभा की तैयारी में अब सभी पार्टी दल के लोग अपने अपने तरीकों से जुट चुके हैं कहीं पार्टी के बड़ोत्री के लिए लोगों का परवेश जारी है तो कहीं पार्टी के बड़ोत्री के लिए अब लोग सर्फों पर उतरने लगे हैं विसेश तोर पर हम आप आपको ले चलते हैं योंडी सर राष्टवादी कॉंगरेस पार्टी की जिला अद्यज खालिद पुष्टू के निवासादन पर जहां पर आज सैक्ड़ों की संख्या में राष्टवादी कॉंगरेस पार्टी में युवा सामिट हुए इस तोर पर आपको बता दें कि देवनगर की ये सारे युवा हैं जहां पर चावेद पारुकी को ब्लॉक अद्यज का पत दिया गया और साती साथ खान जासुत दिन को उपाद्यज का नियुक्ति पत्र देकर वियोंडी सर अद्यज खालिद गुडू आप देख सकते हैं कि में सम्मानित कर रहे हैं हम आपको बता दे कि अब उप जाहिज सा जो किस्छा सची हुएं राश्टावादी कांगरेस पार्टी के वियोंडी सर उनके माध्यम से सारे दुआ जो हैं आज राश्टावादी कांगरेस पार्टी में सामिल हुए ऐसा बंगाले चैनल से वरतला करें चाइब रजोफ को जानकार देंगे कि नवाज जावेद फारुकी को ब्लॉक 4 का अध्याज की जबाबदारी स्वपी ए और ग्यासुदीन खान को उपाध्याज की सब नगर के सब ये पूरी टीम है युवाओं की जाहिद की पुरी टीम है जाहित के पुरे लोगों ने इनके पर विश्वास करके राष्टवदी पार्टी को जोईन किया है इसलिए इनको ब्लॉग चार के अध्यशपत की जबाबदारी दी गई है आने वाले विधान सबा को देखते हुए ये यंग जो बच्चे है उनका बहुत रोल होता है एलेक्शन में और हर चीज में धरना मोर्चा हो जिस तरीके से ये राष्टवादी को पर विश्वास करके राष्टवादी पार्टी को इन्होंने जोईन किया है हमारी भी जिम्मेदारी होती है कि इनको इनकी कुछ प्रॉब्लम रही तो उसमें इनको ताकत देना इनकी मदद करना इसलिए इन्होंने राष्टवादी को पर वरोसा जता के आज ये पार्टी में परवेश कर रहे हैं और जावेद फारुक की को इसलिए हमने ब्लॉक चार के अध्यश की निक्ति राष्टवादी पार्टी इसलिए हमने जोईन की है गुड़ोगाई जो भ जितने बच्चे आए हैं आज पार्टी में इन सब के मदब वाड के बच्चे हैं हमारे हमारे महनत को देखके सब पार्टी जोईन किये हैं और राष्टवादी कॉंग्रेस पार्टी के जो खालिद गुड़ो एद्देक्श है यांके उनकी महनत पे और उनके नाम पे सब बच्चे भरुसा करके इस पार्टी में आये हैं और मैं भी उनके साथ में हूँ और बच्चे जो है इसलिए पार्टी में जोईन्ट हुए हैं कि खालिद गुड़ो का आज के लिए इतना ही कंसीर मिलेंगे किसी नए धोर के साथ तब तक के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइ करें जन्ता की आवार्टी में धन्यवाद